जैश्री महाकाल जैश्री महाकाल दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का आपके चैनल डॉक्टर ओम्चो में आप सभी का दिल से स्वागत है या बार है यदि आपने हमारे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल से आप नहीं जुड़े हैं तो मैं निवेद प्रश्री महाकाल लिखना है अगर वीडियो अच्छा लगता है तो उसे लाइक कर दीजेगा और शेयर भी करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों दनवान बनने के लिए सबसे पहले अपने घर में जितना भी अनुपयोगी चीजे हैं जिसे कबार हो कर दीजेगा दूसरे नंबर पर अपने घर के बाहरी दर्वाजा पर एक बल्फ जरूर लगाएं रात में प्रकास के लिए और असे रात में हमेशा सायम समय से जब तक आप सोते नहीं हो दस ग्यारा बज़े जितनी भी समय तक तब तक उसे चालू रखे तीसरे नंबर पर आप अपने पैसे का बचाओ करें मतलब दस प्रतिशत या पांच प्रतिशत सेविंग करें जो भी कमाते हैं उसका कुछ थोड़ा पैसा सेविंग करें तो आपको फाइदा होगा अब दोस्तों में बात करता हूँ कि आपको करना है कि हर शुकरवार मालक्षमी को कमल का चरण पादुका आपको लानी है चरण पादुका आपको आसानी से बाजार में मिल जाती है वहाँ से लाइएगा उस चरण पादुका को नारायन मंदीर या विश्णु मंदीर कहीं भी आपके महले में सहर में आसपास कहीं हो वहाँ पर चरणों को टच कर दीजेगा और अ भगवान रहते हैं वहीं पर लक्ष्मी जी का वास होता है तो आपके पर घर में लक्ष्मी अकूत संपदा होगी लक्ष्मी होगी दंदम संपन्यता और बहुत सारे फायदे आप कोटों में टिकली दिखाई देने लग जाएंगे करना ये कि उनकी पूजा पार्ट पूरी मा अच्छल नहीं रखें और पूरे भाव और शद्दापुरों कि ये काम आपको करना है तो दोस्तों बस यही जो जानकर ये धन्वान बनाने के लिए बहुत महत्पूर है आपके लिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें जैश् करें प्रिमा हनकाई